बेसिक Japanese language से एडवांस Japanese language में जाने के लिए स्टूडेंट्स कई तरीके अपनाते हैं, कई बार गलत हो जाता है और वो छोड़ देते हैं Japanese language को, और कभी-कभी वो सही रहता है। तो आइए आज इस वीडियो में हम ये डिस्कस करेंगे कि सही तरीका क्या है। अगर आपको मैं आ, सारी कहानी को समराइज़ करूँ तीन पॉइंट्स में, तो ध्यान से सुनिए। पहला पॉइंट ये आता है कि Japanese language को एडवांस में सीखते समय हमेशा हमें याद रखना है कि वोकेबलरी को सेंटेंस में सीखना है और बेटर हो कि वो सेंटेंस एक पैराग्राफ में हो। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे मानसून सीज़न आने वाला है तो हम क्या बोलेंगे, सोरो सोरो आमे नो किसेत्सु नी नारिमास। तो इसमें सोरो सोरो, आमे, किसेत्सु, नी नारिमास, ये सारे वर्ड्स हमने सीखे हैं एक लिस्ट के फॉर्म में, ठीक है। तो लिस्ट की फॉर्म में क्या होता है, हम इंग्लिश में उन वर्ड्स को सीखते हैं और फिर इंग्लिश से उसको असेंबल करने की कोशिश करते हैं। कभी-कभी सोरो सोरो हमें ठीक से फिट नहीं हो पाता, तो हम कोशिश करते हैं किसी इंस्टीट्यूट में जाते हैं, किसी टीचर से पूछते हैं, किसी अपने फ्रेंड से पूछते हैं। हालांकि ये अच्छी बात है, आपको कम्युनिकेटिव रहना चाहिए, लेकिन फिर भी कम्युनिकेटिव रहने के साथ-साथ तभी उस चीज़ का फ़ायदा है जब आप उस, उसको सीखेंगे बेटर वे में, बेटर मीनिंग के साथ। तो आमेनो किसेत्सु नी नारिमास का मतलब है अब मानसून आने वाला है, रेनी सीजन आने वाला है। तो नी नारिमास भी आपको पता चल गया, टू बिकम तो हमने सीख लिया, लेकिन आने वाला है, इस तरह से इसकी ट्रांसलेशन होती है, ठीक है। और अगर आपको बहुत सारे पैराग्राफ्स और बहुत सारे सेंटेंसेस चाहिए इस तरह की प्रैक्टिस के साथ और हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ, तो जाइए Nihongomax डॉट कॉम पर, जो कि मैं अपने हर वीडियो में बताने की कोशिश करता हूँ। I hope इसके बारे में आपको पूरी तरह से पता चल चुका होगा, जिसमें आपको तीन से चार हज़ार ऑडियोज़ मिलेंगे, जिसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है एक एक Japanese language के वर्ड को एन फाइव से लेकर एन वन तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड पॉइंट है, हमेशा आप, मिक्स एंड मैच करिए। मिक्स एंड मैच का क्या मतलब है? मिक्स एंड मैच का मतलब है कि अगर आपने बेसिक का लेवल पढ़ लिया है, अगर आप इंटरमीडिएट में जाना चाहते हैं तो डरिए मत, कोशिश करिए थोड़ा बहुत मैं इंटरमीडिएट का भी सीखूं। हो सकता है मुझे कुछ भी समझ ना आए, लेकिन एटलीस्ट ये पता चल जाएगा कि मुझे किस लेवल तक पहुंचना है। उसमें से आधी ही चीज़ें मुझे समझ आई हैं, तो बाकी आधी कौन-कौन सी वो चीज़ें हैं जो मुझे नहीं समझ आई हैं, वो कहाँ है, वो एक्सप्रेशन, कौन सा एक्सप्रेशन है वो, पैटर्न नंबर 36, पैटर्न नंबर 72। इस तरह से मत करिए, पैटर्न नंबर ना सोच करके बस एक एक्सप्रेशन है, आज मेरे सामने आया, मैंने उसको सीख लिया है, अब बेसिक है या वो एडवांस है, तो वो मिक्स एंड मैच थोड़ा बहुत करिए। मतलब डरिए मत एकदम से कि मैं पूरा जब तक बेसिक नहीं सीख लूँगा तो, तो मैं एडवांस तक जा ही नहीं सकता, मैं देखूंगा भी नहीं उन बुक्स को, ठीक है। तो ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जब मैं एन टू और एन थ्री की क्लासेस लेता हूँ। जैसे कि अब जून जुलाई का मंथ आने वाला है, तो अब मैं नए एन टू और एन थ्री के बैचेस स्टार्ट कर रहा हूँ। तो स्टार्टिंग में मैं यही स्टूडेंट्स को बोलूँगा कि आप डरिए मत, आपके सामने अगर पहले ही दिन वो Dokkai आ गई है जो आपकी एंड लेवल टारगेट है, तो भी कोशिश करिए आज ही मेरा टेस्ट है, आज ही मेरा एग्जाम है और मुझे उसको सीख के आज ही इसको पूरा करना है, आज ही इसको पार करना है, ठीक है। कोई बात नहीं, मैं 80%, 70%, 60% समझ पाया, बाकी 30% दो बार रिवाइज करूँगा, हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप डर हटा देंगे अपने दिल से तो ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है एडवांस Japanese language की तरफ बढ़ने का।
और थर्ड पॉइंट फाइनली मोटिवेशन से लेना देना है। हमेशा इमेजिन करिए कि अगर आपने एडवांस लैंग्वेज सीख ली और आपने एक जॉब एक्वायर कर ली तो आप मंथली अर्निंग करना शुरू कर देंगे, यानी कि आपका एक तरह से फ्रीडम लेवल अचीव हो गया। लेवल ऑफ फ्रीडम का क्या मतलब है कि आपने वो लेवल अचीव कर लिया, आपकी मंथली इनकम स्टार्ट हो गई है। अब आप अपनी लर्निंग को थोड़ा सा स्लो भी कर सकते हैं या और फास्ट करके और अच्छे लेवल अचीव करके और अच्छी अर्निंग पर पहुंच सकते हैं। मैंने कई बार अपने videos में बताया कि लोग सिर्फ दो साल या तीन साल के एक्सपीरियंस के बाद एन थ्री या एन टू क्लियर करने के बाद बीस लाख का पैकेज, अठारह लाख का पैकेज इस तरह से लेते हैं। वर्क फ्रॉम होम भी अवेलेबल है। तो इन सब चीज़ों को अपना मोटिवेशन पॉइंट बनाइए कि ये भी पॉसिबल है, बिल्कुल आपके लिए पॉसिबल है, बिल्कुल भी इम्पॉसिबल नहीं है, सभी लोग करते हैं, ठीक है। It's a matter of one year और टू ईयर अगर आप इस लेवल तक पहुंचना चाहते हैं तो। हमेशा जब भी आपके सामने कोई मुश्किल वोकेबलरी या मुश्किल सेंटेंस आए तो छोड़ने का ना सोच के ये सोचिए कि अगर मैंने ये सीख लिया तो मैं उन बहुत कम लोगों में हो जाऊँगा, बहुत उन कम लोगों में आ जाऊँगा जो कि मंथली इनकम अपनी एक लाख या एक लाख से ऊपर की बना के रखे हुए हैं, जो कि बहुत ही मुश्किल होता है कन्वेंशनल कोर्सेज में एक साल में ही या दो साल में ही कर पाना। उनको चार चार पाँच पाँच साल लग जाते हैं और एक बहुत हैवी कंपटीशन के साथ उनको गुजरना पड़ता है। For rest of the things please go to Nihongomax dot com. All the best, thank you so much.